Minoxidil, ऐसा medication जो हमारे hair loss को रोखने की सलाहियत रखता है, हमारे hair की growth और thickness को improve करने में हमारी मदद करता है लेकिन क्या आप जानते हो के Minoxidil का right use किया है, आपको Minoxidil कब इस्तेमाल करना चाहिए, Minoxidil आपको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, यह जान लेना बहुत जरूरी है, जहां Minoxidil के कुछ फायदे हैं, वही Minoxidil के प्रेनुकसान भी है, इसलिए इसको जानना कि इसे किस तरीक लॉस को रोखने में बहुत काम करता है, और हमारे हेर की growth और thickness को improve करने में मदद करता है, हमारे हेर की regrowth यानि के नए बालों को grow देने में मदद करता है, जब बात आती है hair loss की, और हम hair loss face कर रहे होते हैं, बहुत severe होता है, तो हमारा confidence भी बहुत जादा lose होना शुरू हो जा ऐसी सुरत में हम fenastrate का इस्तेमाल, minoxidil का इस्तेमाल, कुछ medications का इस्तेमाल, oils का इस्तेमाल, frequent तोर पर करना शुरू कर देते हैं, यह जाने बगार कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है, जिसकी वज़ा से कहीं न कहीं negative effect भी आपके शरीर पर पढ़ सकता है, minoxidil का इस्तेमाल, आ ड्रोपर में भी आता है, यह जो मेरे पास में है, यह इस्प्रे में है, और इसके साथ में यह ड्रोपर भी आता है, आपको इस ड्रोपर से इसे लेना है, आपको 1 ml minoxidil यूज़ करना है, और वो भी 2 टाइम, सुबह में और शाम, यानि के 1 ml आपको morning में इस्तेमाल करना है और 1 ml आपको इवनिंग में इस्तिमाल करना है इसे बहुत ज़्यादा quantity में आपको इस्तिमाल नहीं करना है कि जिसके वज़े से आप के बलर्ड इफेसिल्स के उपर में ये ज़्यादा effect करें और जिसके वज़े से heart के problems हो सकते हैं इसलिए आपको वही quantity इस्तिमाल करनी है इससे बहुत ज़्यादा इस्तिमाल नहीं करना है मिनुकसिडिल का इस्तिमाल अगर आप hair transplant करवाते हो तो उसे 24 घंटे के बाद ही इस्तिमाल करना है कई लोग hair transplant करवाने के कुछ घंटों के बाद ही इससे इस्तिमाल करना शुरू कर देते हैं जो के wrong है आपको इसका इस्तिमाल 24 घंटे के बाद करना या फिर अगर आप hair transplant करवाने जा रहे हो और आप इसका regular इस्तिमाल कर रहे हो तो hair transplant करवाने से 24 घंटे पहले इस्तिमाल करो एक चीज़ का और ख्याल रखे, जब आप Minoxidil इस्तिमाल कर रहे हो, तो आपका scalp dry होना चाहिए, इसका इस्तिमाल आपको अपने के crown area है वहाँ पर इस्तिमाल कर सकते हो, आपके hair lines के उपर में आप इस्तिमाल कर सकते हो, और आप इसे frontal area या mid area में इसका इस्तिमाल कर सकते हो, दूसरी चीज, मिनुक्सिडिल का इस्तेमाल करने के 4 घंटे के बाद ही आप शैंपू अगरा बेटर है Otherwise यह वाश आफ हो जाए तो फिर इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा कई लोग मिनुक्सिडिल इस्तेमाल करने के बाद हेर ड्रायर का इस्तेमाल करते है रात में सोते वक्त इसका इस्तिमाल मत करो, यह बहतर है कि 2-4 घंटे पहले ही आपको इसका इस्तिमाल करना है, यानि कि इवनिंग में आप इसे इस्तिमाल करो, otherwise आप इसे लगा कर आप अपने बिट पर जाते हो, तो तक्ये पे पिलोवस पर लगेंगे, जिसके वज़ा से आ उपर का इस्तिमाल कर रहे हो, तो जो क्वाइंटिटी बताई गई है, उस हिसाब से आप इस्तिमाल करो, बहुत जादा क्वाइंटिटी में मत इस्तिमाल करो, ताकि यह फिर लुड़क कर आपके गाल के आसपास और पेशानी और आपके चेहरे के उपर में गिरे, जिससे पर unwanted hairs grow होना शुरू हो जाए, तो आपको one ml यूज करना है morning में और evening में, मैं जैसा इस्तिमाल करता हूँ, मैं one ml पूरा एक साथ में नहीं लेता हूँ, मैं half ml लेता हूँ, फिर half ml लेता हूँ, half ml लेता हूँ और अपने scalp के उपर में लगाता हूँ, हलका हलका उंगलियों स rub करता हूँ, ताकि ये absorb होता सके, आपने scalp के दुआरा में और फिर उसके बाद half ml लगाता हूँ, और फिर उसके बाद हलका हलका मसाज करता हूँ उसे रिया पर, ताकि ये absorb हो सके, आप चाहें इसडिल लगाने के फौरी बाद, आप derma roller का भी इस्तिमाल कर सकते हूँ, आपकी मदद करता है, so this is how you have to use minoxidil, इस तरह से आपको minoxidil का इस्तिमाल करना है, over doses आपको नहीं लेना है, जिसकी वज़ा से किसी तरह की side effects आपको face करने पड़े in future, इसलिए जितना recommended doses है, उतना ही आपको इस्तिमाल करना चाहिए, महिलाएं भी इस्तिमाल कर सकती हैं, अ लिए 5% का इस्तिमाल करना better है, इसके अलावा अगर कोई question हो, कोई सवाल हो, तो नीचे comment box में जरूर लिखना, मैं आपको उसका reply जरूर करूगा, मिलते हैं इसके साथ ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, चैनल पर नए है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना म बूलिये